Welcome back dear subscribers. तो आज की इस video par main aapko dikhane वाला हूँ lightroom मोबाइल ऐप में कैसे आप अपनी फ़ोटो के बैकग्राउंड को डीएसएलआर जैसा बना सकते हो, मतलब फ़ोटो के बैकग्राउंड को डीएसएलआर जैसा कैसे ब्लर कर सकते हो। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो फोटो का बैकग्राउंड को ब्लर करने के लिए हम यूज़ करने वाले हैं lightroom ऐप। सो सबसे पहले आप अपने lightroom ऐप को ओपन कर लेना। आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आ जाएगा, आप यहाँ पे देख पाओगे। आपको थोड़ा बहुत चीज़ें बदली बदली हुई सी लगेगी अगर आपके पास नया वाला lightroom होगा। एंड हाँ, आपको नए वाले lightroom को ही यूज़ करना है, उसी में ब्लर वाला ऑप्शन है, ठीक है। तो आप अपने lightroom को अपडेट कर लेना। अगर lightroom ऐप के बारे में आपको और चीज़ें जाननी है तो आप मुझे इंस्टाग्राम पे मैसेज कर सकते हो, मैं वहाँ पे आपको बता दूंगा। नाउ अब आपको अपना फ़ोटो को यहाँ पे सेलेक्ट करना है, तो जस्ट फ़ोटो ऑन डिवाइस के ऊपर क्लिक करना। उसके बाद आप अपने फोल्डर को सेलेक्ट कर लेना जहाँ पे आपका फ़ोटो होगा, लाइक इसके ऊपर क्लिक करते हैं। उसके बाद अपने फ़ोटो को आप सेलेक्ट कर सकते हो। आप देख पा रहे हो यहाँ पे जो इमेज है वो ऐड हो चुका है, ठीक है। आपका इमेज ऐड हो जाएगा एंड आप यहाँ पे देख पाओगे सारा टूल्स आपको देखने को मिल जाएगा जो कि पुराने वाले lightroom ऐप में था। लाइक एडिट के ऊपर जाओगे तो आपको यहाँ पे कलर्स मिल जाएंगे। कलर में जाके आप इसका जस्ट कलर ग्रेडिंग कर सकते हो, ग्रीन टोन दे सकते हो, येलो टोन दे सकते हो। ये सब चीज़ें जो कि हमें नॉर्मली पुराने वाले lightroom में मिल जाते हैं, ठीक है। बट आप यहाँ पे एक चीज़ नोटिस करोगे, जब आप एडिट के ऊपर क्लिक करोगे ये वाला, तो इसमें आपको एक ब्लर का ऑप्शन मिलेगा। ये जो ब्लर का ऑप्शन है ना, इसी का यूज़ करके आप अपने फ़ोटो के बैकग्राउंड को ब्लर कर सकते हो। तो आप जस्ट इसके ऊपर क्लिक करना, कैसे करना मैं आपको दिखाता हूँ। आप इसके ऊपर सबसे पहले क्लिक करो, फिर ये जो ब्लर अमाउंट है ना, इसे इंक्रीज़ कर देना जितना आप अपने वीडियो के ऊपर रखना चाहते हो, और डन कर देना। मीन सिर्फ सेलेक्ट करना है। उसके बाद यहाँ पे ये बोलेगा कि आपको वेट करना है, बट ये ये नहीं बोलते कि कितना देर वेट करना है। मैंने जस्ट यहाँ पे 30 मिनट तक वेट किया था, ठीक है, फिर भी इसका बैकग्राउंड ब्लर हुआ ही नहीं। मतलब कि ये जो टूल है ना ब्लर वाला, वो काम ही नहीं करता है। काफ़ी टाइम तक वेट करने के बाद भी फ़ोटो का बैकग्राउंड ब्लर नहीं होता है। तो आप बोले कि भाई इसका कोई सॉल्यूशन नहीं है क्या? तो सॉल्यूशन है, आप इसे यूज ना करके आप एक दूसरा ऐप यूज़ कर सकते हो जिसका नाम है रीलेंस। अब lightroom में तो काम नहीं बन रहा है हमारा, तो क्या हम डीएसएलआर जैसे अपने फ़ोटो का बैकग्राउंड को ब्लर नहीं कर सकते? कर सकते हैं, आप आराम से कर सकते हो इस वाले ऐप में, रीलेंस कैमरा ऐप में, ठीक है। ये जो ऐप है ये आपको प्ले स्टोर पर मिल जाएगा। और अगर आपको इस ऐप के बारे में और चीज़ें जाननी है तो आप मुझे इंस्टाग्राम पे मैसेज कर देना, वहाँ पे मैं आपको बता दूंगा, ठीक है। तो आप इस ऐप को ओपन करना, कुछ ऐसा इंटरफेस आपके सामने आ जाएगा। देन आपको यहाँ पे डीएसएलआर ब्लर के ऊपर मीन्स फर्स्ट वाला जो ऑप्शन है इसके ऊपर क्लिक करना है। उसके बाद गो के ऊपर क्लिक करके अपने फ़ोटो को आपको सेलेक्ट करना जिसका बैकग्राउंड आपको ब्लर करना चाहते हो।
लाइक मैं इस वाले फ़ोटो का बैकग्राउंड ब्लर करने वाला हूँ तो मैं इसे मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ एंड उसके बाद आपको यहाँ पे थोड़ा सा वेट करना होगा। ये यहाँ पे आपको टाइम भी बता देगा कितना देर वेट करना है, तीन सेकंड तक आपको यहाँ वेट करना है एंड आपका जो फ़ोटो होगा वो ऐड हो जाएगा। आप देख सकते हो ये ऐड हो गया। उसके बाद आप इसे I know के ऊपर क्लिक कर देना, देन इस तरीके से आ जाएगा। देन आप यहाँ पे देख पाओगे आपने जैसे फ़ोटो को ऐड किया उसके साथ में ही आपका ब्लर हो चुका है। देख सकते हो फ़ोटो का बैकग्राउंड आप देख पा रहे हो ये नॉर्मल वाला था और ये ब्लर हो गया। सिर्फ हमने फ़ोटो को ऐड किया और ब्लर हो गया, ठीक है, एक क्लिक में हो गया। अब इसे आप एडजस्ट करके काफ़ी बेहतर बना सकते हो। एडजस्टमेंट क्या क्या करना है वो मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहले तो आप यहाँ पे ये जो साइज वाला ऑप्शन है ना, इसमें आपको कोई एक अच्छा सा साइज सेलेक्ट कर लेना। लाइक जितना आप इंक्रीज़ करोगे उतना ज़्यादा ये ब्लर होगा, ठीक है, मतलब यही है साइज़ के मतलब। तो मैं इतना रख लेता हूँ, अच्छा लग रहा है। उसके बाद आपको यहाँ पे फ्लेयर के ऊपर क्लिक करना है। इसके ऊपर आपको क्लिक करके ये जो विविड है ना इसे पूरा मैक्स से कर देना या फिर 90 तो कम से कम कर ही देना, ठीक है। उसके बाद इस हाईलाइट को आपको जस्ट एडजस्ट करना है जितना आपके फ़ोटो के ऊपर सही लगे। लाइक इसे आप इंक्रीज़ करोगे तो आप यहाँ देख पाओगे ये जो ब्लर हो रहा है ना वो जस्ट इंक्रीज हो रहा है, आप देख पा रहे होगे। तो इसे मैं इतना मैं एडजस्ट कर लेता हूँ, काफ़ी बढ़िया लग रहा है। आप देख सकते हो ये नॉर्मल वाली बैकग्राउंड और ये ब्लर वाली कमाल का हो चुका है, ठीक है। इन्हें आप एडजस्ट कर सकते हो अपने अकॉर्डिंग। उसके बाद आप शेप के ऊपर क्लिक करोगे तो काफ़ी सारे आपको यहाँ पे ब्लर का जो शेप होता है ना, ये बोके इफेक्ट, ये जो पीछे में है उसका शेप आपको मिल जाएगा। लाइक यहाँ पे आप इस टाइप का देख सकते हो, ये जो शेप है ये वाला भी काफ़ी ट्रेंड पे, मतलब काफ़ी सारे लोग इसे भी यूज़ करते हैं और इसे भी यूज़ करते हैं। तो जो आपको सही लगेगा उस वाले को सेलेक्ट करके आप रख लेना, ठीक है। तो आप देख सकते हो ये नॉर्मल और ये एडिटेड। उसके बाद आप अपने फ़ोटो को ना थोड़ा एडिट भी कर सकते हो। लाइक आप यहाँ पे कलर लैब में जाओगे तो आपको यहाँ पे कलर ग्रेडिंग करने का, H D R effect apply करने का, फेस को गोरा करने का, ये सब का भी टूल्स मिल जाता है। जैसे कि आप एक्सपोजर के ऊपर जाके जस्ट यहाँ से आप ये भी सेलेक्ट कर सकते हो कि एक्सपोजर आपको अपने बॉडी का डिक्रीज इंक्रीज करना है या फिर बैकग्राउंड का। तो हम बैकग्राउंड के ऊपर मीन्स बैक के ऊपर क्लिक कर देते हैं और इसे थोड़ा डिक्रीज करते हैं। तो आप देख पाओगे बैकग्राउंड का जो लाइट है वो थोड़ा कम हो रहा है, तो जो इफेक्ट्स है ना वो दिख अच्छे से रहे हैं, आप देख पा रहे हो, ठीक है। तो इस तरीके से आप थोड़ा सा एक्सपोजर और ब्राइटनेस को कम कर देना बैक को सेलेक्ट करके, देन डन कर देना। एंड आप यहाँ नोटिस कर सकते हो बिल्कुल परफेक्ट हमारा जो फोटो है वो एडिट हो गया। देन उसके बाद आप कलर के ऊपर जाके इसका सेचुरेशन वगैरह भी इंक्रीज़ कर सकते हो अपने फ़ोटो को और बेटर बनाने के लिए। ओके, तो अपने अकॉर्डिंग एडजस्टमेंट आप कर लेना, फिर डन कर देना। आपका फ़ोटो एडिट हो चुका है बिल्कुल डीएसएलआर जैसा। अब इसे डिवाइस में सेव करने के लिए जस्ट इसके ऊपर आप क्लिक करना, थोड़ा सा आपको वेट करना होगा, ये ऑटोमेटिकली सेव हो जाएगा। अगर नहीं होता है तो आप ये जो सेव वाला बटन है ना इसके ऊपर क्लिक कर देना, देन सेव हो जाएगा। ओके, आई होप आपको ये जो तरीका है वो पसंद आया है और आप सीख चुके हो किस तरीके से फ़ोटो के बैकग्राउंड को डी जैसा ब्लर किया जाता है। मिलते हैं नेक्स्ट वाली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।